2024 Arnold Classic को होने में सेवन डेज बचा है, जहां पर रिसेंटली Samson Dauda ने ये फिजिक अपडेट शेयर किया जिसमें वो काफ़ी हार्ड और कंडीशन लग रहे हैं। उनके लास्ट ईयर नवंबर पराग प्रो से फोर डेज आउट के कंडीशनिंग को इस साल के arnold classic से सेवन डेज आउट की कंडीशनिंग से कंपेयर करें तो तीन महीने के अंदर उन्होंने साइज, फुलनेस, कंडीशनिंग और हार्डनेस में काफ़ी इंप्रूवमेंट किया है, जिनको इस बार Arnold Classic USA and UK दोनों में ही Hadi Choopan को बीट करना पड़ेगा चैंपियन बनने के लिए। Hadi Choopan जो उनके कंडीशनिंग और हार्डनेस के लिए माने जाते हैं, ओलंपिया में सैमसन को बीट करने के बाद भी arnold classic में उनके लिए काफ़ी टफ होने वाला है, जहां पर सैमसन का ओवरऑल शेप हार्डी के कंपैरिजन से काफ़ी बेटर है और कंडीशनिंग एंड हार्डनेस के मामले में भी Samson Dauda काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं हार्डी को टक्कर देने के लिए, लेकिन उनके लिए हार्डी के कंडीशनिंग को बीट करना काफ़ी मुश्किल होगा और बैक पोजेस में भी हार्डी बीट कर सकते हैं सैमसन को। राफेल ब्रांडो ने रिसेंटली डेनिस जेम्स के पॉडकास्ट में अटेंड किया था, जिस पर उन्होंने अनाउंस किया कि वो arnold classic यूएसए में कम्पीट करने के बाद अप्रैल में होने वाले arnold classic Brazil में कम्पीट करेंगे, जहां पर अभी उनका arnold classic यूके में कम्पीट करने का कोई प्लान नहीं है। उनका कहना है कि अगर वो इन दोनों ही शोज को नहीं जीत पाए तो वो 18 मई को होने वाले न्यूयॉर्क प्रो में कम्पीट कर सकते हैं, जहां पर निक वॉकर कंफर्म्ड है कम्पीट करने के लिए। लास्ट में उनसे arnold classic को प्रेडिक्ट करने के लिए पूछा गया तो फर्स्ट प्लेस में उन्होंने खुद को पिक किया, जिसके बाद Samson Dauda, Hadi Choopan, Horse MD और जेम्स हॉलिंगसेट को पिक किया as top five. Horse MD ने भी रिसेंटली ये फिजिक अपडेट शेयर किया जो वन वीक आउट है arnold classic के लिए, जहां पर राफेल ब्रांडो के साथ पॉडकास्ट में horse MD के arnold classic Brazil में कम्पीट करने को लेकर उनके कोच मिलोस सारसेफ से पूछा गया तो उस पर रिप्लाई करते हुए horse MD ने उनको मैसेज किया कि अभी उनका कोई प्लान नहीं है arnold classic Brazil में कम्पीट करने को लेकर। एंटोन वैलिएंट की बात करें तो रिसेंट अपडेट में वो भी काफी इंप्रेसिव लग रहे हैं, जहां पर वो वन वीक आउट है arnold classic में कम्पीट करने के लिए। इस अपडेट को देखने से पहले काफी सारे लोग उनको काउंट आउट कर रहे थे arnold classic में बेटर प्लेस करने के लिए, जिन्होंने लास्ट टाइम 2022 mr olympia में कम्पीट किया था, जिसमें वो टॉप 15 से बाहर प्लेस हुए थे, जिसके बाद उन्होंने लास्ट ईयर पूरे साल कम्पीट नहीं किया, जो इस साल के arnold classic में रिटर्न करने वाले इम्प्रूव्ड फिजिक के साथ। Mo Shaaban ने भी रिसेंटली arnold classic से two weeks out physique update share किया, जहां पर वो उनके साइड लेग को फ्लेक्स कर रहे हैं कवर्ड अपर बॉडी के साथ। उनके तरफ से अभी तक कोई भी फुल फिजिक अपडेट देखने को नहीं मिला है, जो काफी सरप्राइजिंग फिजिक के साथ रिटर्न कर सकते हैं इस साल के arnold classic में। एक और सरप्राइज की बात करें तो Akim Williams ने भी उनके three weeks out side pose के अलावा कोई भी फिजिक अपडेट शेयर नहीं किया है, जो अगर उनका बेस्ट पैकेज लेकर आएंगे तो काफी लोगों को अपसेट कर सकते हैं एक हफ्ते बाद arnold classic के स्टेज में। Jonathan Delarosa भी उनके arnold classic से two weeks out physique update में काफी इंप्रेसिव लग रहे हैं, जो अभी बेटर कंडीशनिंग के साथ 10 पाउंड्स हेवियर है उनके लास्ट ईयर टेम्पा प्रो से टू वीक्स आउट के कंपैरिजन से। Justin Rodriguez ने भी रिसेंटली arnold classic से one week out physique update share किया, जिसमें वो फ्रंट एंड बैक दोनों से ही काफ़ी इंप्रेसिव लग रहे हैं, लेकिन उनको टॉप फाइव में प्लेस करने के लिए अच्छा कंडीशनिंग लेकर आना पड़ेगा स्टेज पर। रेमेको बोसे ने भी arnold classic से 10 days out physique update share करते हुए कैप्शन में लिखा कि सब लोग उनको काउंट आउट कर रहे हैं और वो उनका बेस्ट परफॉर्मेंस देने वाले हैं arnold classic में। उनके बारे में बात करें तो last year Arnold Classic amateur में उन्होंने प्रो कार्ड जीता था और इस साल उनको प्रो डेब्यू करने का अपॉर्चुनिटी मिला है arnold classic में। तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रिसेंट bodybuilding updates के साथ। Thank you.